Hey everyone, good morning, good afternoon and good evening. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. Today बात करेंगे हम अरे Magnetic Disk के क्वेश्चंस के बारे में, जो कि है 1990 से 2007 gate में पूछे गए क्वेश्चंस। अच्छे क्वेश्चंस हैं और काफी सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस अब पूछे जाते हैं डिस्क से, तो एक्सप्लोर करेंगे और सीखेंगे ताकि हम श्योर शॉट एक क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व कर पाएं अगर इस टॉपिक से आता है तो। चलिए स्टार्ट करेंगे session, but before we start let me introduce myself. My name is Vishvadeep Gothi and I work as a channel leader for this channel. I work as a plus educator also on Unacademy और आप सब लोगों के लिए खूब सारी लर्निंग लाते रहता हूं और आप लोगों को इस चैनल के थ्रू और अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के थ्रू लर्निंग करवाते रहता हूं ताकि आपका करियर बन पाए। इस पर्टिकुलर कड़ी में अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं बता दूं फिर से कि मैं अनअकैडमी पे भी फ्री क्लासेस लेता हूं ऐप पे, या फिर आप unacademy डॉट कॉम पे वेब ब्राउजर में जाके भी मेरे लेक्चर्स को अटेंड कर सकते हैं। कैसे करेंगे? अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करके या फिर unacademy डॉट कॉम पे जाके gate ESE कैटेगरी में आप अपना अकाउंट बनाएंगे और उसमें फिर मेरा प्रोफाइल सर्च करेंगे। जैसे ही आप सर्च करेंगे मेरी प्रोफाइल, मेरी प्रोफाइल के अंदर आएगा आपको स्पेशल क्लासेस। ये स्पेशल क्लासेस एकदम फ्री होती हैं, आप सारी की सारी स्पेशल क्लासेस इस लिंक के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं। अगर कोई कोड पूछे इन स्पेशल क्लासेस को अनलॉक करने के लिए तो कोड यूज कर लेना वी दीप टेन। क्लासेस आप लाइव भी अटेंड कर सकते हो, बहुत सारे फायदे हैं। और लाइव क्लासेस में आज होने वाला है revision. Yes my dear friend, sixth of December से स्टार्ट होने वाला था, but due to some reasons वो अब सेवेंथ दिसंबर आज से स्टार्ट हो रहा है। लिंक के ये रहे आपके पास क्यूआर कोड, इनको स्कैन करने का, go to the link and then notify me पे क्लिक करने का, ताकि आप क्लासेस मिस ना करो। पहली क्लास थियरी की दो बजे, क्वेश्चंस की तीन बजे। रिवीजन करेंगे और अच्छे से रिवीजन करेंगे। अगर आप लोगों का एम है कि आप gate एग्जाम को बहुत अच्छे से क्रैक करना चाहते हैं तो बच्चा लोग एक सिंपल सी चीज याद रखना कि gate एग्जाम बहुत लंबे टाइम का प्रिपरेशन होता है और इसमें आपको कंसिस्टेंटली अच्छा करना होता है। और फिर अगर आप लोगों को पता हो कि कब किस मोमेंट में कैसे प्रिपेयर करने से हमें बेस्ट प्रिपरेशन मिलेगा, हमें सारे कंसेप्ट्स याद रहने लगेंगे, हम क्वेश्चन के आंसर लगाने लगेंगे, इन सब के लिए आपको चाहिए गाइडेंस। अगर गाइडेंस नहीं मिलता है तो फिर हम जीरो से कहीं स्टार्ट करते हैं, कुछ करते हैं, फिर कुछ करते हैं, फेलियर आता है, फिर कुछ करते हैं, और ऐसे हिट एंड ट्राई में काफी टाइम वेस्ट हो जाता है। तो अगर आप लोग टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते, एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं लगाना चाहते और सिमिलर एफर्ट्स जो आप लगाना चाहते हैं उतने में ही अच्छी रैंक चाहते हैं, तो आप गाइडेड स्टडी की तरफ आ सकते हैं हमारे अनअकैडमी प्लस पे, जहां हम बताएंगे आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज्ड लेक्चर सीरीज के थ्रू कि कैसे आप प्रिपरेशन कर सकते हैं अपनी with the top educators of country.
Live classes, weekly test, structured courses और बहुत सारे अनलिमिटेड एक्सेस के साथ में आपको अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। अगर इसके साथ आप ज्यादा पर्सनलाइज्ड प्रिपरेशन चाहते हैं, एक पर्सनल कोच के साथ जाना चाहते हैं, तो फिर आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना सही है। आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में पाएंगे प्लस के बेनिफिट्स के साथ में पर्सनल कोच का बेनिफिट, जो आपको one on one guidance, preparation strategy, customise study plan, आपका परफॉर्मेंस ट्रैक करके आपको बूस्टर सेशन देके और आपको पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस करके और पर्सनल और कस्टमाइज्ड प्रिपरेशन देगा। ये दोनों सब्सक्रिप्शंस आप वेरियस ड्यूरेशन के लिए ले सकते हैं। आप देख सकते हैं मल्टीपल ड्यूरेशंस अवेलेबल हैं। जो आपका टारगेट है एग्जाम का उसके अकॉर्डिंग आप सब्सक्रिप्शन ड्यूरेशन फिक्स करके और अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। याद रखेंगे at the end checkout page पे ये कोड यूज करें वीदीप10, ताकि आपको 10% डिस्काउंट मिल जाए इंस्टेंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस के साथ में आप प्रिपरेशन कंटिन्यू कर पाओ। ये कोड यूज करने का मतलब है कि आप मुझसे, मेरी टीम से जुड़ना चाहते हैं। एक टॉप क्लास एजुकेटर्स की टीम है जो नया बैच आपके सामने लेके आई है, वो स्टार्ट होने वाला है कल से और आप देख सकते हो कि ये एकदम बेसिक जनरल एप्टीट्यूड कोर्स के साथ स्टार्ट हो रहा है। तो जल्दी से आप सब्सक्रिप्शन ले लो और जल्दी से अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो ताकि आप बेस्ट क्वालिटी एजुकेटर्स के साथ में बेस्ट तरीके से अपनी प्रिपरेशन को आगे ले जा पाओ। Good morning, good morning and good morning. जितने लोग ज्वाइन कर चुके हैं उन सब लोगों को वेरी गुड मॉर्निंग। जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनके लिए भी गुड मॉर्निंग। और सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा यहाँ होता है वो है are you ready? If you are ready comment box में जल्दी से कमेंट करो you are ready and then we will start the session. Sir COA की बुक बता दो, Hammacher, Carl Hammacher is the best book for you to go ahead. पढ़ लो आराम से उसमें अगर आपको बुक्स पढ़ने में इंटरेस्ट है तो। चलो स्टार्ट करें सेशन को। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने आने वाला है, ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। ये देखो क्या दे रखा है, क्वेश्चन को पढ़ो, आंसर निकाल के लाओ और फिर जब आपका आंसर आ जाएगा तो फिर मैं आपको बता दूंगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। मैंने कहा था पहले ही सेशन में कि ये PYQ मैं सिर्फ रिकॉर्ड करने के लिए नहीं लाया हूं, मैं आज चाहता हूं कि आप सब लोग भी पार्टिसिपेट करें डिस्कशन में, साथ में सॉल्व करें मेरे, ताकि आप और मैं मिलके और आप लोगों को लर्निंग दे पाएं। तो बताएं इसका आंसर क्या आएगा, कैसे सॉल्व करोगे? क्वेश्चन बहुत आसान है। खुश, खुश जोगी बिल्कुल रेडी हैं, अच्छी बात है।
कर पा रहे हो? कैसे सॉल्व करेंगे पता है आप लोगों को इस क्वेश्चन को? देखो तीन चीजें आपको यहां पे निकालनी है। पहली चीज है एवरेज लैटेंसी, दूसरा है डिस्क का स्टोरेज कैपेसिटी और डेटा ट्रांसफर का रेट। तीन चीजें आपको ये निकालनी है, है ना। चलो देखते हैं एग्जैक्टली ये तीन चीजें निकलेंगी कैसे। कुछ डिटेल दे रखा है, certain moving arm disk storage devices following specifications, tracks per surface 404, track capacity इतनी है, डिस्क का रोटेशन स्पीड इतना है, एवरेज सीक टाइम इतना है। ठीक है, चलिए अच्छी बात है। एक सरफेस पे आपके पास 404 नंबर ऑफ ट्रैक्स हैं। अब डिस्क में डिस्क पैक नहीं दे रखा है, ये बहुत पुराना क्वेश्चन है था, तो उस क्वेश्चन में पहले ना एक सिंगल डिस्क आती थी सीडी के तरह, सिर्फ एक सीडी समझ लो, बस इतना ही आता था, डिस्क पैक नहीं आता था कि मल्टीपल प्लेटर्स हों। आजकल मल्टीपल प्लेटर्स आते हैं, तो वहां पे एक ही प्लेटर है, एक प्लेटर की दो सरफेस, एक सरफेस पे 404 नंबर ऑफ ट्रैक्स हैं और ट्रैक की स्टोरेज कैपेसिटी दे रखी है इतनी। अच्छी बात है। अब सबसे पहला जो हमने निकालना है वो है average latency. Average rotational latency जो होती है वो डिपेंड करती है एक रोटेशन के टाइम पे। तो पहले रोटेशनल स्पीड के अकॉर्डिंग हम निकालेंगे एक रोटेशन का टाइम। तो यहां लिख लेते हैं कि for 3600 rotations the disc takes time और the time required by the disc is equal to 1 minute. RPM, rotations per minute. 1 minute is 60 seconds or 60,000 milliseconds. Then for one rotation, time required is equal to 60,000 millisecond divided by 3600. कितना हो जाएगा ये? 0 से 0 कैंसिल हो जाएगी, 600 डिवाइड बाय 36, 6 से इसको डिवाइड करो, 100 डिवाइड बाय 6 या फिर 50 डिवाइड बाय मिली सेकेंड। अब अगर 50 डिवाइड बाय 3 मिली सेकेंड आपके पास आया है क्या एक रोटेशन का time, then average rotational latency कितनी हो जाएगी? आपको पता है एवरेज रोटेशनल लेटेंसी कितनी होती है? जल्दी बताओ। एवरेज रोटेशनल लेटेंसी होती है half of one rotation time, half of one rotation time 50 by 3, ये हो जाएगा 25 बाय 3 मिली सेकेंड।
8.33 मिलीसेकेंड। ये आ गया अपना पहला आंसर। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। अब ये तो सिर्फ एवरेज रोटेशनल लेटेंसी है, एवरेज रोटेशनल लेटेंसी हमने इतनी दे दी है। क्या डिस्क का एक्सेस टाइम पूछा है? अगर डिस्क का एक्सेस टाइम पूछेंगे तो फिर वो हम अलग से निकाल लेंगे। अमृत ने यहाँ पे डिस्क का एक्सेस टाइम लिखने की कोशिश की है, बट डिस्क का एक्सेस टाइम हमें यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमें डिस्क का एवरेज लेटेंसी पूछा है। Average latency actually average rotational latency हम कंसीडर करेंगे, वो हमने निकाल दी है। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। सेकंड वाला पार्ट क्या दे रखा है? सेकंड वाला जो पार्ट है हमारा वो है डिस्क का स्टोरेज कैपेसिटी। अब देखो डिस्क में एक ही प्लेटर है, एक प्लेटर पे होती है दो सरफेसेस, दो सरफेसेस, हर एक सरफेस पे है 404 ट्रैक और हर एक ट्रैक की कैपेसिटी इतनी बाइट्स। तो एक काम करते हैं, डिस्क कैपेसिटी का यहां लिख लेते हैं छोटा सा कंसेप्चुअल फॉर्मूला। एक ही प्लेटर है, उस पे हैं दो सरफेसेस, हर एक सरफेस पे हमारे पास में है 404 ट्रैक और पूरे ट्रैक की कैपेसिटी कितनी आ गई यहां पे, ओ, ओ, one three double zero three zero bytes की। देखो कितना आ रहा है ये, काउंट करके बताओ जरा, काउंट करके बताओ जरा। One three double zero three zero into eight zero eight, बहुत कुछ आ गया है। ये आ रहा है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 100 मेगाबाइट्स, बाइट्स में ही है डायरेक्टली, ठीक है। ये देखो अमृत, आपने जो 404 से डिवाइड किया है वो भी गलत है, क्योंकि 404 नंबर ऑफ ट्रैक्स पर सरफेस है, नंबर ऑफ सेक्टर्स पर ट्रैक नहीं है। ऑलमोस्ट 100.19 कुछ आ रहा है, मैंने इसको ऑलमोस्ट 100 मेगाबाइट्स के आसपास लिख दिया। इसके मल्टीप्लिकेशन को मैंने 1024 से डिवाइड किया, फिर 1024 से डिवाइड किया, इतना कुछ आ गया। आप 1000 से डिवाइड करोगे तो भी लगभग 101, 102 मेगाबाइट कुछ आंसर आएगा आपके पास, ठीक है।
चलो ये आ गया डिस्क कैपेसिटी। अब देखो क्या है ना, ये क्वेश्चंस जो थे वो सब्जेक्टिव आंसर वाले क्वेश्चन थे, तो हम अजम्पशन लिख सकते हैं कि 1 किलोबाइट और megabyte we have taken as 2 power 20 here, not the 10 power 10 to power 6, right. चलो थर्ड वाला क्वेश्चन क्या है? थर्ड वाला क्वेश्चन में हमें क्या करना है, डेटा ट्रांसफर रेट निकालना है। अब डेटा ट्रांसफर रेट कैसे निकलता है मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, डिस्क में क्वेश्चन भी सॉल्व कराया है। आपको पता है कि एक रोटेशन में पूरा ट्रैक ट्रांसफर कर सकते हैं और पूरा ट्रैक की कैपेसिटी है ये इतनी। तो अगर एक पूरा ट्रैक ट्रांसफर कर सकते हैं और इतनी कैपेसिटी है तो एक सेकेंड में कितना डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, बस यही क्वेश्चन है। अगर आप एक रोटेशन का टाइम जो कि 50 बाई 3 मिली सेकेंड है उसमें आप इतना पूरा ट्रैक ट्रांसफर कर सकते हो तो एक सेकेंड में कितना डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, यही ट्रांसफर रेट होता है। ट्रांसफर रेट के लिए मैंने यही तो चीज बताई थी, ऐसे ही तो करना है, तो कर लेते हैं। चलो तो लिखते हैं यहां पे क्या लिखेंगे, in 50 divide by 3 millisecond data transferred by the disk is equal to how much? One lakh thirty thousand thirty bytes. तो in 1 millisecond how much data is transferred by the disk is equal to one three double zero three zero bytes divided by this much, 50 by 3 millisecond. इसी को अगर हम एक सेकेंड में लिखने की कोशिश करें तो in 1 second how much data is transferred, divide by 10 to the power 3 या फिर multiplied by 10 to the power 3, और divide by 10 to the power minus 3 और मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर 3। तो ये आ जाएगा हमारे पास one three double zero three zero into three into thousand bytes divided by 50। इसको सॉल्व कर लेते हैं, आगे लिख लेता हूं थोड़ा सा, कितना आएगा चलो सॉल्व करके देखते हैं। One three double zero three zero into three divide by fifty, seven eight zero one point eight divide by thousand twenty four करेंगे तो ऑलमोस्ट, या फिर ये ऑलमोस्ट आ रहा है 7.8 megabyte per second, almost 7.6 to 7.8 in between that.
जो भी आप 1000 या 1024 का कन्वेंशन लोगे उसके अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट इतना आ रहा है। And that is what our answer is, third answer. Data transfer rate इतना मेगाबाइट पर सेकेंड। अब देखो ऐसे क्वेश्चंस में ना ऑप्शंस नहीं हुआ करते थे, तो हमारे पास कोई चारा नहीं है कि हम एक एक्यूरेट आंसर दे पाएँ, और इनके कोई आंसर्स हमारे पास है भी नहीं, पब्लिश्ड आंसर्स, ऑफिशियल कीज, तो हम कुछ भी कर सकते हैं। शुभम सेठी, 7 से 8 मार्क का कंपाइलर का वेटेज हर बार नहीं होता है, दैट्स फाइन, आप छोड़ सकते हो। बाकी के सब्जेक्ट्स अगर अच्छे से कवर कर सकते हो तो कर लो, आप 92 में से भी 60-70 मार्क्स लाने के कैपेबल हो। एक कंपाइलर नया पढ़ने के चक्कर में बाकी का अगर रिवीजन नहीं होगा तो प्रॉब्लम हो सकती है। चलिए आइए स्टार्ट करेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन भी लगभग उसी टाइप का है, एवरेज लेटेंसी पी और डेटा ट्रांसफर रेट क्यू के बारे में हमें बताना है। लेटेंसी इज रोटेशनल लेटेंसी। याद रखो बच्चों, एग्जाम में कुछ नया अगर पढ़ के जाओगे और याद नहीं रहेगा तो उस नया का पढ़ के और समझने का फायदा नहीं है। फायदा तभी होगा जब आप कुछ भी पढ़ते हो और वो आपको याद रहे एग्जाम में, तुरंत याद आ जाए जैसे ही आप क्वेश्चन पढ़ें इमीडिएटली। ठीक है, तो ये चीज याद रखिएगा कि आप जो भी कुछ पढ़ें उसका अच्छा रिवीजन और प्रैक्टिस जरूरी है, अदरवाइज वो वेस्ट ऑफ टाइम और वेस्ट ऑफ एफर्ट्स बन जाएगा आपकी gate प्रिपरेशन के लिए। जो लोग लाइव देख रहे हो या रिकॉर्डेड देख रहे हो सेशन को, मजा आ रहा है तो लाइक जरूर कर देना। चलो बताओ आंसर क्या आ रहा है इसका। सबसे पहले तो हमें रोटेशनल लेटेंसी निकालनी है, तो वन रोटेशन का टाइम आप डायरेक्टली निकाल लें क्या, 2500 रोटेशंस फॉर 2400 लिखा है, 2400 rotations, the disk takes time how much, 1 minute और 60 सेकेंड्स और 60,000 millisecond. ये मिली सेकेंड में क्यों? क्योंकि डिस्क बहुत स्लो होती है। आप डिस्क के एक्सेस टाइम्स जहां भी देखेंगे आप देखेंगे मिली सेकेंड मिली सेकेंड में ही दे रखे होते हैं सारी चीजें। ऑन द कॉन्ट्ररी जब आप मेन मेमोरी की तरफ जाते हैं तो मेन, मेन मेमोरी में 100, 200, 300 नैनो सेकेंड कुछ एक्सेस टाइम होता है। सिमिलरली कैश मेमोरी और फास्ट होती है, 10, 15, 20, 25, 50 नैनो सेकेंड के आसपास उसका टाइम दे रखा होता है, राइट। तो एक रोटेशन के लिए कितना टाइम लगेगा? For one rotation the time required is 60,000 millisecond divided by 2400। कुछ 25 आना चाहिए मेरे ख्याल में, 25 मिलीसेकेंड कंफर्म कर लो एक बार। 25 मिलीसेकेंड आया क्या एक रोटेशन का टाइम? अगर एक रोटेशन का टाइम इतना है तो रोटेशनल लेटेंसी एवरेज वाली कितनी हो जाएगी? एवरेज रोटेशनल लेटेंसी होगी 25 by 2, which is 12.5 millisecond. Second question क्या दे रखा है? ट्रांसफर रेट। ट्रांसफर रेट बताना है। ट्रैक का कैपेसिटी दे रखा है 62,500 बिट्स का। बिट्स दे रखी है बच्चा, है ना? तो यहां पे भी बिट्स पर सेकेंड में ही देना है। क्यू जो दे रखा है ना वो भी बिट्स पर सेकेंड में ही दे रखा है, है ना? बिट्स पर सेकेंड में, याद रखना, बिट्स पर सेकेंड में। तो हमें बिट्स पर सेकेंड में ही देना है। 62,500 बिट्स ट्रैक का कैपेसिटी है, जो एक पूरा ट्रैक हम ट्रांसफर कर सकते हैं 25 मिली सेकेंड में। तो हम यहां लिखते हैं कि इन 25 millisecond data transferred is equal to how much? कितना डेटा ट्रांसफर हो सकता है? 62,500 बिट्स। तो फिर एक मिली सेकेंड में कितना डेटा जाएगा डिस्क से? देखो तो जरा, 62,500 बिट्स डिवाइडेड बाय 25 मिली सेकेंड। पर ये तो बिट्स पर मिली सेकेंड हुआ, इसको सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो in 1 second the data transferred is equal to 62,500 into 1000 divided by 25 bits per second.
देख लो कितना आ रहा है ऑलमोस्ट, देखते हैं six two five double zero divide by twenty five into one thousand, काफी ज्यादा है यार ये तो, कुछ गलत तो नहीं किया हमने। ये आ जाएगा six two five double zero divide by twenty five, पच्चीस सौ और हजार और, इतना बिट्स पर सेकेंड, या फिर अप्रोक्सीमेट देखा जाए one two three four five six two point five megabyte, mega bits per second, not bytes. देखो जरा 2.5 मेगा बिट्स है ये दीपक सोनी जी, आपने कैपिटल बी लिखा है, कैपिटल बी, कैपिटल बी जो है बाइट्स को रिप्रेजेंट करता है, तो मेगा बिट्स पर सेकेंड या M B small B per second लिख सकते हो, इसको ऐसे भी लिख सकते हो 2.5 mega small B P S. Capital B bytes होता है, स्मॉल बी बिट्स होता है, ध्यान रखिएगा, है ना। चलो बढ़िया है, दोनों आंसर्स मिल गए हम लोगों को। पहला क्वेश्चन का आंसर ये रहा, दूसरे का ये रहा। आगे बढ़ते हैं। ओहो, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। Good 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 good. चलो बताओ इसका आंसर क्या आएगा। सब लोगों को पता है ना, रिवीजन स्टार्ट हो रहा है आज से। It should have been started yesterday, but because of some reason I had to cancel all my yesterday's classes. चलो कोई बात नहीं दीपक जी, सॉल्व करो इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन जो है बस थोड़ा सा घुमावदार दे रखा है, एज सच कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। Nothing is there in this question. You will have to just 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 get me the formula जो हमने क्लासरूम में देखे हुए हैं ऑलरेडी।
हाँ जी, अनअकैडमी ऐप पे होगा क्लास, बिल्कुल। चलो देखो, consider a disk with C cylinders, T tracks per cylinder. Okay, T tracks per cylinder मतलब टी नंबर ऑफ सरफेसेस हैं, एस सेक्टर्स पर ट्रैक, एक ट्रैक पे एस नंबर ऑफ सेक्टर्स हैं, a sector length is S L, ठीक है। A logical file DL with fixed record length RL is stored contiguously on this disk starting at location CL, TL, SL, ठीक है। अब देखो है क्या कि एक फाइल है जो स्टोर होती है हार्ड डिस्क पे, बट जब फाइल स्टोर होती है ना तो ऑपरेटिंग सिस्टम का file system comes into the picture. File system करता क्या है, जो हमारे फिजिकल सेक्टर्स हैं उन पे लॉजिकल ब्लॉक्स बनाता है ताकि फाइल सिस्टम को पता चले कि मैंने अपनी फाइल को कहां कहां स्टोर किया है, कौन कौन से ब्लॉक पे। तो अगर आपने मेरे साथ में ओएस पढ़ा है, मैंने वहां पे आपको फाइल सिस्टम में डिस्क ब्लॉक का कंसेप्ट बताया है, ठीक है। तो जब आप लॉजिकल फॉर्मेटिंग करते हैं ना डिस्क की, पार्टीशंस बनाते हैं एटसेट्रा, तो फाइल सिस्टम इंस्टॉल हो जाता है उस डिस्क पे। और फिर होता है क्या, एक सेक्टर या दो सेक्टर का एक लॉजिकल ब्लॉक बनता है, ऑपरेटिंग सिस्टम का फाइल सिस्टम बनाता है। तो यहां पे क्वेश्चन में वही दे रखा है कि एक फाइल है, ये रही फाइल, डीएल नाम की फाइल है। अब ये जो डीएल नाम की फाइल है उसमें रिकॉर्ड लेंथ एसएल है, मतलब जो ब्लॉक का साइज है वो एसएल है। अब ब्लॉक जो है लॉजिकली बनता है उस उन सेक्टर्स के ऊपर ताकि ओएस अपनी फाइल को ट्रैक कर पाए कि वो कहां रखी हुई है, है ना। अब आगे क्या रखा हुआ है सर, प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर 59.6 आ रहा है। अच्छा ऐसा क्यों बेटा, 200 से मल्टीप्लाई भी करेंगे, ऐसा क्यों करेंगे 200 से मल्टीप्लाई? देखो ट्रांसफर का रेट पूछा है तो एक बार में ना एक ट्रैक ही ट्रांसफर हो पाता है, सारी सरफेसेस के सारे ट्रैक ट्रांसफर नहीं होते हैं। तो एक ट्रैक का कैपेसिटी अगर इतना है तो इतना ही ट्रांसफर हो पाएगा, सारे ट्रैक एक साथ ट्रांसफर नहीं होते। एक रोटेशन हुआ, एक ट्रैक ही ट्रांसफर हो पाएगा, चाहे read write head multiple tracks पे भी हो, अलग-अलग ट्रैक के अलग-अलग सरफेस के, तो भी हम एक साथ उन्हें ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। तो 200 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, है ना। चलो वापस आते हैं इस पे। तो मैं बोल रहा था कि यहां पे रिकॉर्ड लेंथ आरएल दे रखा है, बट क्वेश्चन में आखिरी में बोला गया है RL is equal to SL, मतलब जो सेक्टर है वही एक रिकॉर्डिंग का सेक्टर है।
एक सेक्टर जो है वही रिकॉर्ड का लॉजिकल ब्लॉक भी है, है ना। अब देखो याद रखो इस चीज को कि वेयर, ठीक है, CL is cylinder number, TL track number, SL जो है sector number respectively. Derive the formula to calculate the disk address this of a logical record N assuming that this. अब एक्चुअली क्या दे रखा है ना, एक रिकॉर्ड दे रखा है एन। इस रिकॉर्ड के लिए आपको ये वाला एड्रेस निकालना है। किसी एक रिकॉर्ड एन के लिए कैसे निकालोगे एड्रेस? आपको मैंने एड्रेस का फॉर्मूला बताया है, याद आया आपको? अगर याद नहीं आया है तो मैं याद दिला दूँगा, बट पहले समझते हैं कि ये रिकॉर्ड एन कौन सा वाला सेक्टर नंबर है, कौन से वाला सेक्टर नंबर है। स्टार्टिंग लोकेशन ये है, ठीक है, सॉरी स्टार्टिंग लोकेशन ये है। इस स्टार्टिंग लोकेशन के बाद आपको रिकॉर्ड एन के लिए क्या करना है, एड्रेस निकालना है। रिकॉर्ड एन के लिए एड्रेस निकालना है, है ना। तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि इनका जो कहने का तरीका है वो ये है कि ये है स्टार्टिंग एड्रेस, है ना। इस स्टार्टिंग एड्रेस से एक फाइल स्टार्ट हो रही है और उस फाइल में आपको एक रिकॉर्ड एन दे रखा है, रिकॉर्ड एन दे रखा है। रिकॉर्ड एन मतलब सेक्टर एन, रिकॉर्ड और सेक्टर का कैपेसिटी सेम टू सेम, जो रिकॉर्ड एन या सेक्टर एन एक ही बात होगी। तो सेक्टर एन के लिए आपको फॉर्मूला निकालना है कि उसका एड्रेस क्या आएगा, सिलेंडर नंबर कौन से पे रहेगा, वो टी मतलब ट्रैक नंबर, सरफेस नंबर कौन सा रहेगा उस सिलेंडर के अंदर, और उस, उस सरफेस का सेक्टर नंबर कौन सा होगा। चलो तो निकाल लेते हैं, ये तो हमारे लिए पता ही है हमको। सबसे पहले हमें दो चीजें चाहिए जो हमने देखी थी, पहला था एनसी और दूसरा था NT. NT is number of sectors per track और एनसी जो है वो है number of sectors per cylinder. ये दो चीजें आपको देखनी है। अब ये number of sectors per cylinder और number of sectors per track देखते हैं कि क्या दे रखा है। Number of sectors per track दे रखा है एस, सेक्टर्स पर ट्रैक एस, तो एस स्मॉल एस हो गया हमारे पास number of sectors पर ट्रैक। अब बात करते हैं number of sectors पर सिलेंडर। एक सिलेंडर के अंदर कितने ट्रैक्स हैं? टी ट्रैक्स पर सिलेंडर है हमारे पास। तो एक सिलेंडर देखो तो एक ट्रैक ऊपर, एक ट्रैक नीचे, एक ट्रैक ऊपर, एक ट्रैक नीचे, ऐसे करके, और कितने हो गए हमारे पास टोटल? टी, टी ट्रैक्स। हर एक ट्रैक के अंदर एस सेक्टर, तो एस इंटू टी हमारे पास number of sectors पर सिलेंडर हो जाएगा। कंफर्म करो ये समझ में आ रही है बात या नहीं? आ गए। अब फॉर्मूला तो बहुत आसान है बच्चा, फॉर्मूला कितना आसान है हमने देखा था क्लासरूम में भी मैंने बताया था। जो सेक्टर नंबर दे रखा है एन, सबसे पहले उसको डिवाइड करो एनसी से। NC number of sectors पर सिलेंडर मतलब एस इंटू टी से। पहले एस इंटू टी परफॉर्म करना, उसके बाद डिवीजन करना, ठीक है। इससे कर दिया डिवीजन तो आपको क्या मिलेगा? सिलेंडर नंबर मिलेगा। हम सी एल डैश लिख देते हैं उसको, सी एल पहले वाले का है तो सी एल डैश हमारे पास एन, एन वाले का, रिकॉर्ड एन का है। अब इसके बाद में हमें अगर ट्रैक नंबर या सरफेस नंबर इन दैट निकालना है तो पहले ये जो अबो डिवीजन था इस डिवीजन का मॉड्यूलस लो और उसके बाद में इसको डिवाइड करो number of sectors पर ट्रैक एस से। अब इस डिवीजन का जो हमारे पास रिमाइंडर या मॉड्यूलस बचेगा वो हमारा सेक्टर नंबर होगा। तो हम अगर एस एल डैश देखेंगे तो वो आएगा इस डिवीजन का मॉड्यूलस और बाहर वाले डिवीजन का भी मॉड्यूलस। रिमाइंडर हमने निकाल लिया, हमें मिल जाएगा sector number of that record. Gaurav, आपको आई होप समझ में आया है मैं क्या कहना चाह रहा था, और ये चीज भी आप लोगों को समझ में आई होगी। ये फॉर्मूलाज हमने क्लासरूम में देखे हैं, इट्स जस्ट दैट जो वैल्यूज दे रखी है उनको यूटिलाइज करना है, फॉर्मूला निकालना है। बोलो समझ में आई या बात नहीं आई? आई कि नहीं आई समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास बड़ा सिंपल सा ये रहा, which of the following requires a device driver. इनमें से क्या डिवाइस ड्राइवर की जरूरत लगाता है? क्या रजिस्टर को एक्सेस करने के लिए ड्राइवर की जरूरत है? ऑफ कोर्स नहीं है। कैश को बिल्कुल नहीं है, मेन मेमोरी को बिल्कुल नहीं है, डिस्क को है। ये डिवाइस ड्राइवर का मतलब जो होता है ना बच्चा, इंटरफेस होता है। मैंने कहा था क्लासरूम में भी सॉफ्टवेयर इंटरफेसिंग की जरूरत लगती है, और ये सॉफ्टवेयर इंटरफेसिंग जो है सिर्फ और सिर्फ पेरिफेरल या आईओ डिवाइसेस के लिए होती है। मॉनिटर यूज कर रहे हो तो लगेगा, बिल्कुल लगेगा, कीबोर्ड के लिए लग सकता है, माउस के लिए लग सकता है, कोई भी पेरिफेरल डिवाइस आप कनेक्ट करते हो उसके लिए लग सकता है, ठीक है। आपके डिस्क के लिए डिवाइस ड्राइवर लगता है। तो जितनी भी पेरिफेरल या एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं उनके लिए ड्राइवर लगता है। D is the correct answer. देखो आप लोगों से भी आंसर मिल गया ये। अरे क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया।
अगला प्रश्न ये रहा, बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है, बट इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपसे ना बने, है ना, आसानी से बन जाएगा। एक बार कोशिश करके देखो, जो आपसे बनता है उतना करके देखो, फिर मैं बताता हूं आगे। दस मार्क का क्वेश्चन है। देखो ऐसा है, ये क्वेश्चन हमारे लिए प्रैक्टिस है कि इसमें से एक छोटा पार्ट भी हमसे आया, हम में आया तो एग्जाम में हम कम से कम सॉल्व कर पाएंगे, right. It's a practice question for us.
चल, डेटा डेंसिटी इज डेटा किस तरीके से स्टोर्ड है। डेटा स्टोरेज कैपेसिटी दे रखी है पर सेक्टर की। डेंसिटी का मतलब कुछ भी नहीं है यार, आप ये तो देखो किलोबाइट पर सेकंड लिखा हुआ है यहां पे, तो यहां लिखा है डेटा डेंसिटी किलोबाइट पर सेक्टर, मतलब एक सेक्टर की कैपेसिटी दे रखी है बस। आप पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा, यूनिट से समझ में आ जाएगा, अच्छा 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 एक सेक्टर का इतना किलोबाइट का कैपेसिटी है बस। ओके, मुझे लगता है कि यहां पे एक वर्ड गायब हो गया है, ये आना चाहिए वन, वन किलोबाइट पर सेक्टर। डेटा डेंसिटी जो है वन किलोबाइट पर सेक्टर की होनी चाहिए, ये यहां इस क्वेश्चन में मिसिंग है, मुझे याद आया, लिख लो इसको। डेटा डेंसिटी दे रखा है वन किलोबाइट पर सेक्टर। हम्म, यस अमृत देखो, रोटेशन स्पीड 3000 आरपीएम, 160 जीबीपीएस, कोई बात नहीं, श्योरिटी ले लेंगे, उतना टेंशन क्यों है, श्योरिटी तो ले लेंगे हम आराम से। आप क्वेश्चन को ट्राई करो सही तरीके से, अगर सही तरीके से करोगे तो आंसर भी आएगा और लर्निंग भी होगी, और ऑफ कोर्स कॉन्फिडेंस हैप्पीनेस तो है ही। दैट्स व्हाट आई, ओके चारू कोई बात नहीं, मुझे लगा कि कुछ डेटा मिसिंग है, मैंने देखा उसे अभी। चलो हम्म, चलो क्या है, disk with following specifications, 20 surfaces, 1000 tracks per surface, 16 sectors per track, data density 1 kilobyte per sector, rotational speed 3000 RPM, operating with any system, initiates the transfer between disk and memory sector wise, sector wise, ठीक है। Once the head has been placed at the right track, the disk reads a sector in a single scan. It reads bits from the sector while head is passing over the sector. The read bits are formed into bytes in a serial in parallel out buffer. Serial in parallel out buffer का मतलब एक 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 करके इन होगा, बट एक साथ पूरी बाइट आउट हो जाएगी, ठीक है।
And each byte is then transferred to memory. The disk writing is exactly a complementary process. Complementary मतलब पूरा बाइट आ गया, उसके बाद एक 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 बिट जो है डिस्क जैसे जैसे हेड मूवमेंट होते जाता है वैसे वैसे राइट करते जाएगा एक एक बिट को। ऐसा कुछ रीड और राइट प्रोसीजर है। कुछ और इंफॉर्मेशन पार्ट सी और डी के लिए दे रखी है। पहले वन और टू ए बी पार्ट देख लेते हैं। पहले ए पार्ट है total capacity of the disk. ये डेस्क नहीं है बबुआ, डिस्क है। ए डिस्क का कैपेसिटी तो 20 surfaces, disk capacity is equal to 20 surface, हर एक सरफेस पे 1000 ट्रैक्स, हर एक ट्रैक पे 16 सेक्टर्स और हर एक सेक्टर का कैपेसिटी 1 किलोबाइट का। इतना हुआ 32 1234 किलोबाइट्स, अप्रोक्सीमेटली 320 मेगाबाइट्स और 0.3 गीगाबाइट। ये देखो इतना तो सबसे बना होगा, है ना। 320 मेगाबाइट भी लिख सकते हो चाहो तो। यह है डिस्क का कैपेसिटी। ए ऑप्शन आपका जो है हो गया खत्म। बी क्वेश्चन, क्वेश्चन बी क्या कहता है? बी क्वेश्चन हमें डेटा ट्रांसफर रेट निकालना है। डेटा ट्रांसफर रेट के लिए पहले निकालना पड़ेगा हमें, चलो इसको भी यहीं कर लेते हैं, ज्यादा टाइम जगह नहीं बचेगी हमारे पास, वरना दो पेज और हैं, हो जाएगा मेरे ख्याल। ठीक है, बी यहां कर लेते हैं। पहले एक रोटेशन का टाइम निकालना पड़ेगा। एक रोटेशन का टाइम देखो, अगर डायरेक्टली डेटा ट्रांसफर रेट निकालना है ना तो मैं मिली सेकेंड से सेकेंड में कन्वर्ट या सेकेंड टू मिली सेकेंड कन्वर्ट करना पसंद नहीं करता कि अगर हमारा टारगेट डायरेक्ट डेटा ट्रांसफर निकालना है तो। क्यों, एक बात बताता हूं, देखो यहां पे पहले हमने एक रोटेशन का टाइम निकाला सेकेंड से मिली सेकेंड कन्वर्ट करके, और फिर जब हम डेटा ट्रांसफर रेट निकालने गए तो मिली सेकेंड को फिर से सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ा, तो ये डबल कन्वर्जन बच जाएगा हमारा बार बार। इसकी बजाय आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली जो है मिली सेकेंड को नहीं कन्वर्ट करते हुए डायरेक्टली सेकेंड में ही रख लो इसको। तो एक रोटेशन का टाइम कितना होगा, 3000 आरपीएम के अकॉर्डिंग निकाल लेते हैं। एक रोटेशन का टाइम जो है वो होगा 60 डिवाइडेड बाय 3000 सेकेंड्स, कितना आ रहा है ये? तीन दोनों छह, ये कट गया, तो 0.02 सेकेंड्स। ये आ गया हमारा एक रोटेशन का टाइम। अब इस पूरे एक रोटेशन में हम एक पूरा ट्रैक ट्रांसफर कर सकते हैं। एक ट्रैक जो है उसकी कैपेसिटी डायरेक्टली दे रही रखी है, तो हम निकाल सकते हैं बिल्कुल कितना होगा। वो देखो, एक ट्रैक पे 16 सेक्टर्स हैं और हर एक सेक्टर की कैपेसिटी 1 किलोबाइट की, तो हम कह सकते हैं 16 इंटू 1 किलोबाइट, 16 किलोबाइट का ट्रैक कैपेसिटी होगा। तो यहां पे हमने निकाल लिया track capacity is equal to 16 sectors और हर एक सेक्टर की कैपेसिटी 1 किलोबाइट की, तो हो जाएगा ये 16 किलोबाइट। अब 16 किलोबाइट ट्रांसफर करने के लिए हमें 0.02 सेकेंड लगते हैं। हाँ जी, तो हम यहां से डेटा ट्रांसफर रेट निकालेंगे इस तरीके से। कलर चेंज कर लेते हैं, ज्यादा अच्छा रहेगा। In 0.02 second the data transferred is equal to how much? 16 kilobyte. 1 second कितना डेटा ट्रांसफर हो जाएगा बताओ जरा। 800 किलोबाइट पर सेकेंड। ये देखो, मैच करो जरा, पूरा डिस्क ट्रांसफर कर दिया। पूरा डिस्क तो बहुत ज्यादा हो जाता है बच्चा, एक रोटेशन टाइम में पूरा डिस्क थोड़ी ट्रांसफर होता है, है ना। कोई बात नहीं, यही तो लर्निंग है आप लोगों की, छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है और यहां से आ जाएंगी आपको याद। ये ऐसे हमारे पास बेंचमार्क क्वेश्चंस हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं। अब क्या है ये? ये है 800 किलोबाइट पर सेकेंड का हमारा डिस्क का ट्रांसफर रेट। तो टोटल कैपेसिटी आ गई हमारे पास 320 एमबी की। ये हो गया पहला, सेकंड वाला हमने देख लिया 800 किलोबाइट पर सेकेंड की ट्रांसफर स्पीड। तीसरा जो क्वेश्चन है सी, सी और डी के लिए हमारे पास कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी है, वो पहले पढ़ के समझने की कोशिश करते हैं। For parts C and D below, assume memory read write time is 0.1 microsecond per byte. एक बाइट के लिए मेमोरी में रीड या राइट का टाइम लगता है 0.1 microsecond.
मतलब अगर डेटा डिस्क से मेमोरी पे जाता है तो 0.1 मिली सेकेंड में या माइक्रो सेकेंड में वो डेटा या एक बाइट वहाँ लिख जाएगी। अगर मेमोरी से आ रही है तो भी 0.1 माइक्रो सेकेंड में वो एक बाइट मेमोरी पे रीड हो जाएगी, है ना। अब आगे देखो क्या दे रखा है, interrupt driven transfer has an interrupt overhead 0.4 microsecond. The DMA initialization and termination overhead is negligible compared to the total sector transfer time. DMA request are always granted. DMA की अगर रिक्वेस्ट आई है तो हमेशा ग्रांट होगी। अब क्वेश्चन में ऐसा मेंशन किया हुआ है क्लियरली कि अगर आप इंटरप्ट ड्रिवन आईओ यूज करते हो इस डिस्क के डेटा को मेमोरी पे ले जाने के लिए, हमको पता है कि हम इंटरप्ट के थ्रू भी कर सकते हैं और हमको पता है कि हम डीएमए के थ्रू भी कर सकते हैं डेटा ट्रांसफर, किस पे? मेमोरी पे, है ना। अगर इंटरप्ट के थ्रू करेंगे तो सीपीयू यूज होगा। जी हाँ, सीपीयू यूज क्यों होगा? क्योंकि सीपीयू के थ्रू डेटा ट्रांसफर होगा, तो एक, अ, इंटरप्ट सर्विस रूटीन एग्जीक्यूट होगी जो डिस्क को डेटा रीड करेगी, फिर सीपीयू के अंदर लेके आएगी और फिर वहाँ से मेमोरी में रीड राइट करेगी, है ना। अब यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन क्या किया हुआ है डायरेक्टली कि दो टाइप की चीजें हैं, डीएमए भी है और इंटरप्ट भी है। सी ऑप्शन क्वेश्चन देखते हैं, what is the percentage of time CPU is required for disk transfer for byte wise interrupt driven transfer. Byte wise मतलब एक बाइट अगर सीपीयू ने रीड की डिस्क से और मेमोरी पे राइट की या वाइजा वर्सा, तो कितना टाइम सीपीयू लगेगा। तो देखो सीपीयू जब लगेगा तब लगेगा ही लगेगा, बट कब नहीं लगेगा ये देखते हैं। जब आईओ डिवाइस अगर डेटा को ट्रांसफर करने की कोशिश कर रही है, ट्रांसफर मतलब इस सेक्टर से रीड करके और इस बफर में लाने की कोशिश कर रही है, तब सीपीयू कुछ नहीं करेगा। क्यों? सीपीयू को बोलने का है आईओ से कि भाई तुम एक बाइट मेरे को भेजो तो जरा, तो डिस्क क्या करेगी, सेक्टर पे जाके एक बाइट को एक एक bit by bit by bit उस बफर में लेके आएगी। तब तक सीपीयू क्या कर रहा है, सीपीयू वेट कर रहा है, ले जल्दी दे, ले जल्दी बाइट दे। वो बाइट कहाँ आएगी, इस बफर में आएगी। तब तक सीपीयू ने कुछ काम किया नहीं किया। उसके बाद सीपीयू ने उस बाइट को अपने पे ले लिया, कहाँ लिया, सीपीयू के अंदर कॉपी किया, और फिर वहाँ से कहाँ कॉपी किया, मेमोरी के अंदर कॉपी किया। ठीक है, तो जब ये बाइट इस डिस्क से ट्रांसफर हुई तब सीपीयू यूज नहीं हुआ, बचे टाइम में सीपीयू यूज हुआ, ऑफ कोर्स हुआ। सीपीयू को 0.54 माइक्रोसेकेंड का तो ओवरहेड भी लगा, बिल्कुल लगा। तो पहले काम करते हैं, एक बाइट को डिस्क से ट्रांसफर करने का कितना टाइम लगता है वो निकालते हैं इस 800 किलोबाइट पर सेकेंड की स्पीड से।
क्योंकि वो ऐसा टाइम है जब डिस्क में एक्सेस होगा एक बाइट का और सीपीयू नहीं लगेगा, सीपीयू का यूज नहीं लगेगा। चलिए आइए देखते हैं इसको क्या दे रखा है। तो सबसे पहले एक बाइट का ट्रांसफर टाइम निकालते हैं। इस 800 किलोबाइट पर सेकंड के हिसाब से निकल जाएगा। जी हाँ, तो हम लिखते हैं फॉर 800 किलोबाइट ट्रांसफर डिस्क में कितना टाइम लगता है, डिस्क को कितना टाइम लगता है, 1 सेकेंड। तो एक बाइट के लिए कितना टाइम लगेगा, 1 सेकेंड डिवाइडेड बाय 800 किलो। किलो गया ऊपर, मिली बना, मिली, ठीक है। अब एक और 1000 का मल्टीप्लाई करो, माइक्रो बना दो। ऐसा क्यों किया? क्योंकि एक 1000 का मल्टीप्लीकेशन से ये था, ये 1000 बन जाएगा। एक काम करता हूं, रुको, इसको ऐसा लिखता हूं, 1000 divided by 800 kilo as it is into 1000, 1000 का मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन कर लिया। अब ये किलो और ये 1000 मिलके बना मेगा, ऊपर गया माइक्रो। 1000 डिवाइड बाय 800, 10 बाय 8 कितना होता है बच्चा, 1.25 माइक्रोसेकेंड। तो ये 1.25 माइक्रोसेकेंड ऐसा टाइम है जब सीपीयू यूज नहीं हो रहा, जब सीपीयू यूज नहीं हो रहा है ना। चलो, तो अब देखो यहां पे क्वेश्चन क्या पूछा है, पूछा है कि what is the percentage of time CPU is required for disk IO for byte wise interrupt driven transfer. कितना percentage of time CPU use होगा, है ना। तो टोटल टाइम कितना लगेगा, ओहो सी ही है ना, सी में ही है। टोटल टाइम कितना लगा, टोटल टाइम हमारे पास लगा, सबसे पहले तो डिस्क के पास इंटरप्ट ओवरहेड लगेगा 0.4 माइक्रोसेकेंड का, है ना। तो टोटल टाइम मैंने लिखा नीचे 0.4 माइक्रोसेकेंड का, तो डिस्क का ओवरहेड टाइम लगा, प्लस फिर उसके बाद में एक बाइट का ये ट्रांसफर टाइम लगा यहां से डिस्क से सीपीयू तक 1.25 माइक्रोसेकेंड, और उसके बाद 0.1 माइक्रोसेकेंड जो है डिस्क का जो डेटा सीपीयू तक पहुंचा है उसको मेमोरी तक लिखने में टाइम लगा। ये देखो लिखा है रीड राइट टाइम 0.1 microsecond in the memory, तो 0.4 माइक्रोसेकेंड इंटरप्ट का ओवरहेड लगा, 0.1 माइक्रोसेकेंड मेमोरी में राइट करने का, और डिस्क में रीड करने का 1.25, टोटल इतना। इसमें से सीपीयू कब कब यूज हुआ? इसमें से सीपीयू यूज हुआ सर 0.4 माइक्रोसेकेंड प्लस 0.1 माइक्रोसेकेंड मेमोरी पे राइट करने के लिए भी। बताओ इंटू 100% कर देते हैं ताकि हमें परसेंटेज में आंसर निकल जाए। बताओ कितना आ रहा है ये, कर लेते हैं इसको कैलकुलेट। 0.5 डिवाइडेड बाय, देखो कितना आ रहा है ये, मेरे लिए तो 9 पॉइंट समथिंग आ रहा है। ओ 1 पॉइंट, गलत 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 कर दिया मैंने, 0.5 डिवाइड बाय 1.75, 28.57 परसेंटेज, 28.57% हमारे पास आंसर इसका आ रहा है। ठीक है, है ना, इतना ये परसेंटेज आया। अब लास्ट वाला क्वेश्चन दे रखा है, what is the maximum percentage of time the CPU is held up for this disk IO for cycle stealing mode. CPU is held up का मतलब है सीपीयू को ब्लॉक किया गया। कितनी देर के लिए सीपीयू को ब्लॉक किया गया जब इस पर्टिकुलर ट्रांसफर को हम किसके थ्रू करेंगे, cycle stealing mode of DMA के थ्रू करेंगे। अब आप लोगों को सबको पता है percentage of CPU blocked time कैसे निकालते हैं। Percentage of time CPU is blocked equal to how much, कैसे निकालते हो? सबसे पहले ऊपर मेमोरी पे ट्रांसफर का टाइम, मेमोरी पे ट्रांसफर का टाइम दे रखा है 0.5 माइक्रोसेकेंड और 0.1 microsecond divided by word preparation time in the disk. Word preparation time हमने निकाला 1.25 वाला इंटू 100%, ये आ जाएगा हमारा 100 डिवाइड बाय 1.25, 80% नहीं 8%, 10 डिवाइड बाय 1.25, 8%। 0.4 जो है वो डिस्क का ओवरहेड है, अ, इंटरप्ट का ओवरहेड है बच्चा, इसलिए ऐड किया।
आ गया 8%। चलिए अच्छी बात है। तो ये 2007 का gate क्वेश्चन है, ये कर लो आप। अच्छा क्वेश्चन था, जो पुराना और पिछला वाला क्वेश्चन था उसमें सब कुछ, बहुत सारी चीजें आपको जो है, अ, एक साथ सीखने को मिल गई एक ही टाइप में, ताकि आप लोगों की अच्छी प्रैक्टिस हो गई उससे। ये क्वेश्चन बहुत आसान है, बहुत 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 आसान है, बहुत इजी है। हाँ जी, ये साइकिल स्टीलिंग था, बिल्कुल गौरव। क्या दे रखा है? 16 सरफेसेस, 128 ट्रैक्स पर सरफेस, 256 सेक्टर्स पर ट्रैक और 512 बाइट्स डेटा पर सेक्टर दे रखा है। Capacity of the disk pack, capacity of the disk pack, disk capacity कैसे निकालते हैं? डिस्क कैपेसिटी निकालने के लिए number of surfaces total into sectors और ट्रैक पर surface into sectors पर ट्रैक into sector capacity 512 bytes. 2 की पावर में कन्वर्ट कर लो सबको, बहुत आसान हो जाएगा। ये रहा 2 की पावर 4 और 7, 4 और 7 11 प्लस 8 19 और 9 28, 2 पावर 28 बाइट्स होगा 256 मेगा बाइट, है ना। ये तो आप लोगों से निकल गया होगा।
अब सेकेंड चीज क्या दे रखी है बेटा? सेकेंड चीज दे रखी है कि the number of bits required to specify a particular sector, sector number के लिए कितनी बिट्स लगेंगी, तो उसके लिए आपको नंबर ऑफ सेक्टर्स निकालने पड़ेंगे पहले। नंबर ऑफ सेक्टर्स कितने होंगे डिस्क में, वो निकाल लो, वो होंगे 16 into 128 into 256, 2 power 4। ये कैसे किया? टोटल डिस्क में 16 सरफेस हैं, हर एक सरफेस के अंदर 128 ट्रैक हैं, हर एक ट्रैक के अंदर 256 सेक्टर हैं, तो टोटल इतने नंबर ऑफ सेक्टर्स पूरी डिस्क में आ गए। 16 2 power 4 into 2 power 7 2 power 11 into 2 power 8, 2 power 19 number of sectors अगर हो गए हैं तो यहां से सेक्टर नंबर के लिए जो बिट्स निकलेंगी वो निकलेंगी 19 बिट्स। 19 बिट्स से आप एक एक सेक्टर को स्पेसिफाई करवा सकते हो सही नंबरिंग। तो आपके पास आंसर आना चाहिए 256 मेगाबाइट और 19 बिट्स। ये ऑप्शन करेक्ट है, क्या बात है, काफी सारे लोगों ने आंसर भी सही निकाल दिया था। चलो बढ़िया है। ये वापस से मैं बता देता हूं, आज फ्री क्लासेस होने वाली है अनअकैडमी की ऐप पे। दोनों क्लासेस में मैं रिवीजन स्टार्ट करने वाला हूं कैश मेमोरी का। पार्ट 1 आज का है, पहले पार्ट में हम देखेंगे थियरी, सेकंड में हम देखेंगे क्वेश्चंस। तो पार्ट 1 इसलिए क्योंकि पहले पार्ट का थियरी और उसी पार्ट का क्वेश्चन हम देखने वाले हैं आज। 7 दिसंबर को है, 2 बजे और 3 बजे। इन क्लासेस को अगर अनलॉक करना है, ये लिंक खोल के और आराम से स्कैन करके और नोटिफाई मी पे क्लिक कर दो ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप लोगों को अनलॉक करने के लिए कोड पूछे तो कोड यूज कर लेना वी दीप 10, ठीक है। आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो ताकि आप लोगों को हमारे अपकमिंग लेक्चर्स, उनकी लिंक्स और हमारे अपकमिंग जितने भी आने वाले फ्यूचर प्रोजेक्ट्स या हमारे नए आने वाले इनिशिएटिव्स हैं उनकी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, ऑफर की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, नोट्स मिल जाए, ठीक है। अब बात करेंगे आगे इस चीज की कि आपका प्रिपरेशन जो है gate 23 स्पेसिफिकली जो 23 की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब लोगों के लिए एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज है कि स्टूडेंट्स हाथ पैर मारते रहते हैं, साल भर मेहनत जरूर करते हैं, बट सही डायरेक्शन में नहीं कर पाने की वजह से जो उनके एफर्ट्स हैं उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे पाते। मैं नहीं चाहता कि आप लोग या आप खुद भी नहीं चाहते कि आप लोगों में से किसी का भी ऐसा कुछ हो कि आप एफर्ट्स एक्स्ट्रा डालें बट हमारा रिजल्ट ना आए, क्योंकि हम बस अंधेरे में तीर घुमाएंगे तो निशाना चूकेगा ही चूकेगा, होता ही है ऐसा।
प्रोबेबिलिटी इज वेरी लेस कि आप अनगाइडेड प्रिपरेशन करेंगे तो आपको अच्छी रैंक आ जाए। जब तक आप खुद से सॉर्ट आउट नहीं कर लेते, एक्स्ट्रा, बहुत एक्स्ट्रा टाइम और एक्स्ट्रा मोटिवेशन के साथ नहीं पढ़ लेते, बहुत मुश्किल है कि बिना गाइडेंस के आपको अच्छा प्रिपरेशन मिले। गाइडेंस के लिए अगर आप चाहते हैं, आप अनअकैडमी प्लस पे आ जाइए, जहां पे आपको live classes, weekly test, structured schedule के साथ में गाइडेंस मिलेगा एजुकेटर का। अगर ज्यादा अच्छा और आपको पर्सनल कोच के साथ प्रिपरेशन करनी है तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लो, जिसमें प्लस के बेनिफिट के साथ मिलता है आपको पर्सनल कोच का बेनिफिट, जो आपको वन ऑन वन गाइडेंस और प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी बना के देंगे, ताकि आपका प्रिपरेशन जो है वो पर्सनलाइज्ड और कस्टमाइज्ड बन पाए। कोई भी सब्सक्रिप्शन ले, चाहे प्लस का हो या आइकॉनिक हो, याद रखिएगा कोड, ये कोड यूज कर लेना वीदीप टेन, ताकि आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट और मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाए। याद रखना बेटा, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 24 मंथ्स का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लो, बट अगर आपको आइकॉनिक नहीं लेना है तो आप प्लस सब्सक्रिप्शन 24 मंथ्स का लो। ज्यादा ड्यूरेशन इसलिए क्योंकि लंबा टाइम प्रिपरेशन करोगे तो ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। एक नया बैच भी स्टार्ट हो रहा है कल से, जो स्टार्ट हो रहा है मोस्ट बेसिक और सबसे फेवरेट मेरा कोर्स जो है वो है जनरल एप्टीट्यूड। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर इससे आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो आपको बेसिकली न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करना है, पजल्स कैसे सॉल्व करना है, क्वेश्चन कैसे समझना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स कैसे इंप्रूव करना है, वो सब यहां से मिल जाता है। आप देख सकते हो एक टॉप एजुकेटर्स की टीम है जो आपको यहां पे पढ़ाएंगी मैथ से लेके सारे सब्जेक्ट्स तक और बेस्ट तरीके से आपको पढ़ाएगी। इसके अलावा एक और इंफॉर्मेशन आप सब लोगों के लिए कि इस बार का कॉम्बैट भी मेगा कॉम्बैट होने वाला है। Combat is our scholarship test, और ये जो scholarship टेस्ट है वो scholarship टेस्ट 12 दिसंबर को सुबह 11 बजे होने वाला है। ये देखिए, लकी जो 100 पार्टिसिपेंट्स हैं उनको मिलेंगे ये सारे गिफ्ट्स। तो इसके लिए लिंक दे रखी है कॉम्बैट की, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्लिक करो और एनरोल कर लो। एनरोलमेंट के लिए अगर कोड पूछे तो ये लगा लेना, है ना। क्लास की लिंक, कौन से वाले क्लास की, स्पेशल क्लास की लिंक ये रही बेटा, स्पेशल क्लास की लिंक ये दोनों, ये क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हो यार, आप तो टेक्निकल स्टूडेंट्स हो, है ना। अपने फोन का कैमरा उठाओ और क्यूआर कोड स्कैन करके और लिंक पे पहुंच जाओ, ठीक है। चलिए ओके, तो अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो नोटिफिकेशन ऑन करके रख लो ताकि आपको क्लास के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, अगला सेशन है 2 बजे स्पेशल क्लास पे अनअकैडमी की ऐप पे मिलेंगे वहां। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। हैप्पी।